Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में आपका स्वागत है और इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाली हूँ कि जो आपने karwachouth की पूजा की है, कलश में जो भी आपने जल रखा है, जो भी हवन सामग्री है, उसका आपको पूजा के बाद क्या करना है। और जो करवा आपने यूज किया है, चाहे मिट्टी का हो चाहे शक्कर का हो, उसका पूजा करने के बाद किस तरीके से क्या करना है, वही इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाली हूँ। तो आप मेरे वीडियो को पूरा देखना, तभी आपको जानकारी मिलेगी। और जानकारी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें।
तो दोस्तों, karwachouth की पूजा हो चुकी है, आप सभी ने कर ली है। तो इस वीडियो में आपको ये बताने वाली हूँ कि उसके बाद पूजा के सामान का क्या करना है। दूसरे दिन आपको नहा धोकर नए वस्त्र पहन लेने हैं और वहाँ पर जो दीपक है उसको प्रज्वलित करना है, लेकिन दीपक को प्रज्वलित करने से पहले उसका जल का छिड़काव, गंगा जल का छिड़काव कर देना है और धूपबत्ती लगा देनी है। और जो भगवान जी हैं उन पर भी हम गंगा जल का छिड़काव करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं कि आप बिना नहाए धोए ही उनको उठाने लग गए हैं, ऐसा नहीं करना है। आपको नहा धोकर ही नए वस्त्र पहनकर ही भगवान जी को उठाना है। तो सब पर हम जल का छिड़काव कर देंगे, उनको प्रणाम करेंगे। उसके बाद जो भी भगवान हैं, कलश है, दीपक है, उनको हम वस्त्र रूप में मोली का धागा अर्पित करेंगे, वस्त्रम समर्पयामि बोलकर इस तरीके से। और जो कलश है जिसमें हमने जल रखा है उनको भी मोली का धागा वस्त्र रूप में अर्पित करेंगे। तो इस तरीके से आपको सुबह पूजा करके पूरी विधि विधान से ही भगवान जी की चौकी उठानी है। उसके बाद हम उनको तिलक करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो दीपक प्रज्वलित किया है उसको हम तिलक करेंगे। उसके बाद गणेश जी, उसके बाद कार्तिक जी को तिलक करेंगे। लेकिन ध्यान रखें, भोले बाबा को हम कभी भी सिंदूर या फिर हल्दी से तिलक नहीं करते, क्योंकि वो वैरागी, उनको हम चंदन से ही तिलक करेंगे। फिर आपने घर में जो भी भोग बनाया है, खीर है, हलवा या फिर नहीं बनाया तो मिश्री या शक्कर से भी हम उनको भोग लगाएंगे भगवान जी को। और गणेश जी को हम दूर्वा फूल वगैरह अर्पित करेंगे। और जो माता गौरी को जो सिंदूर अर्पित किया है उस सिंदूर आप भी ग्रहण करें। उसके बाद आपने जो भी पूजा में श्रृंगार का सामान रखा है वो आप चूड़ी है, बिंदी है, जो भी आपने रखा है वो दो दो चूड़ी आप भी ग्रहण करें और बिंदी वगैरह जो भी आप ग्रहण करें। फिर ये श्रृंगार का सामान या तो आप मंदिर में दान कर सकते हैं या फिर आपसे जो भी बड़े हैं उनको आप दान कर सकते हैं। तो आप मंदिर में भी इस चीज़ को दान कर सकते हैं। फिर आपने दो करवे यूज किए होंगे, एक में आपने जल भर के चांद को अर्घ दिया होगा और एक दूसरा करवा है वो आप अपने से बड़े को भेंट करें। और एक करवा आपको साल भर तक अपने घर में सुरक्षित रखना है, ध्यान रखना टूट फूट ना जाए। श्रृंगार का सामान आपको मंदिर में या फिर किसी बड़े को दान कर देना है। इसके बाद दीपक हम हटा देंगे।
तो
दोस्तों, जो भी आपने करवे के नीचे, कलश के नीचे जो आपने अन्न रखा है, चाहे चावल हो या गेहूं, वो आपको पक्षियों को डाल देना है या फिर गौशाला में आप भिजवा दें। इधर उधर आपको नहीं डालना है, पक्षियों को डाल दें या फिर गौशाला में दान कर दें। जो दीपक के नीचे आपने चावल रखे हैं वो अपने किचन में जो चावल बनाते हैं उसमें मिला दें। अन्नपूर्णा माता बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न होती हैं। karwachouth माता का जो आपने कैलेंडर या तस्वीर यूज की वो एक साल के लिए वह संभाल के रख सकते हैं दूसरी पूजा के लिए, या फिर जल में विसर्जित कर दें।
अशोक के पत्ते का क्या यूज़ करना है वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी, लास्ट तक आपको देखना है। फल वगैरह आप गाय को दे दें और जो भी आपने हवन किया है, हवन कुंड को आप धोकर नेक्स्ट पूजा में भी आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बार बार नहीं बनाया जाता है। तो इस सामग्री को आप पेड़ के नीचे गड्ढा बनाकर उसमें मिला दें, क्योंकि आपको गंदगी नहीं फैलानी है इधर उधर। ये जो भोले बाबा की पार्वती मैया की तस्वीर आप पूजा घर में रख दें, क्योंकि इसकी पूजा होती रहेगी। और जो कपड़ा आपने बिछाया है वो आप धोकर नेक्स्ट पूजा में भी यूज़ कर सकते हैं। और जो भी अन्न, ये जो चावल या अन्न वगैरह, जो भी गेहूं वगैरह यूज़ किया है वो आप पक्षियों को डाल दें। ये जो पूजा का कपड़ा है वो ऐसा नहीं है कि आप यूज़ नहीं कर सकते, धोकर आप नेक्स्ट पूजा में भी आप यूज कर सकते हैं। चौकी हटा देंगे। अब आपको अशोक के पत्ते जो थे, वो जो जल आपने रखा था कलश में, उस जल का अशोक के पत्ते से आपको पूरे घर में छिड़काव करना है। पूरे घर में छिड़काव करने से घर की दरिद्रता ख़त्म हो जाती है, बीमारियां दूर होती, घर में सुख शांति आती है। तो उस जल का छिड़काव आपको पूरे घर में करना है अशोक के पत्ते से। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसी ही जानकारी वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे।